दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे Snehankur Deshing पर। भारतवर्ष की हम सब नारी भारत की शान बढ़ाएंगे। सावित्री जैसे विचार मन में भरकर बरगद को फूल चढ़ाएंगे। तो चलिए आज हम देखते हैं वटसावित्री पूर्णिमा पर यह बहुत सुंदर निबंध। वटसावित्री व्रत। वटसावित्री व्रत यह हिंदुओं का प्रसिद्ध त्यौहार है। वटसावित्री व्रत उत्तर भारत में ज्येष्ठ अमावस्या को तो दक्षिण भारत में ज्येष्ठ पूर्णिमा को वट पूर्णिमा के नाम से मनाया जाता है। दोनों में सावित्री की ही पूजा होती है। माह भी एक ही है, बस तिथि का अंतर है। एक अमावस्या को तो दूसरा एक पूर्णिमा को मनाया जाता है। परंपरा और संस्कृति के मान्यताओं के अनुरूप इस दिन वटसावित्री व्रत रखते हुए सुहागिनें पति के दीर्घायु होने की कामना करती है। वटसावित्री व्रत में वट और सावित्री दोनों का विशिष्ट महत्व माना गया है। भारतीय संस्कृति में यह व्रत आदर्श नारीत्व का प्रतीक बन चुका है। वटसावित्री व्रत सौभाग्य प्राप्ति के लिए एक बड़ा व्रत माना जाता है। वटसावित्री व्रत के दिन वटवृक्ष यानी बरगद के पेड़ की परिक्रमा कर सुहागिनों द्वारा कच्चा धागा बांधा जाता है। वृक्ष के चक्कर लगाकर सुहागिनें आटे के बने बरगद पर चढ़ाती है। हल्दी, दही और सिंदूर चढ़ाकर पूजा अर्चना करती है एवं हवन करती है। सोलह श्रृंगार किए महिलाओं के समूह मंदिरों के पास और पार्कों में लगे बरगद के वृक्ष के पास पूजा अर्चना करती है। वृक्ष के नीचे ही महिलाएं सत्यवान सावित्री की कथाएं सुनती है। महिलाएं मन ही मन में प्रतिज्ञा करती है कि बरगद की तरह ही हमारा परिवार और हमारे परिवार की खुशियां बढ़े, हमेशा हमारा परिवार हंसता खेलता रहे।